Hey guys, welcome back to another video. HP GK का क्विक रिवीजन इस वीडियो में हम करेंगे। आपका पाँच तारीख को कल हाई कोर्ट का एग्जामिनेशन है, तो आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी। ओके, शुरुआत करते हैं हिमाचल प्रदेश के गठन से। तो हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ। उस समय हिमाचल के टोटल चार ही जिले थे, चार जिले थे। पहला था महासू, जिसका अब नाम शिमला है, दूसरा सिरमौर, तीसरा था आपका चंबा और फोर्थ था मंडी, जो दो रियासतों से मिलकर बना था, एक तो सुकेत और दूसरी मंडी रियासत। ओके, इसके बाद फिफ्थ जिला कब बना? ये इनकी फॉर्मेशन हुई उन्नीस सौ अड़तालीस को। ओके, उन्नीस सौ अड़तालीस को। इसके बाद फिफ्थ जिला कौन सा बना? तो अड़तालीस के बाद छः सालों बाद उन्नीस सौ चौवन को जिला बिलासपुर की फॉर्मेशन हुई, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर की। बिलासपुर को हिमाचल प्रदेश में मर्ज कर दिया गया। इससे पहले ये एक इंडिपेंडेंट स्टेट हुआ करती थी भारत में उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले, उन्नीस सौ अड़तालीस से, उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ चौवन तक। ओके, तो उन्नीस सौ चौवन में पांचवा जिला जुड़ गया। उसके बाद उन्नीस, उन्नीस सौ साठ में फिर से छः साल लगे। उन्नीस सौ साठ में एक और जिला जुड़ा जिसका नाम क्या था? उसका नाम था किन्नौर। किन्नौर जिला उन्नीस सौ साठ ईस्वी में हिमाचल का हिस्सा बना। ये महासू से अलग हुआ था, महासू से अलग हुआ। महासू प्लस एक तो इसकी चीनी तहसील, चीनी तहसील प्लस चौदह गांव और चौदह गांव, चीनी तहसील और चौदह गांव को मिलाकर महासू से अलग करके एक नया जिला बना, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। ओके, फिर उन्नीस सौ छियासठ में छः वर्ष फिर से लगे और उन्नीस सौ छियासठ में राज्य पुनर्गठन आयोग के तहत कांगड़ा, कांगड़ा हो गया, कुल्लू, लाहौल स्पीति, इन जिलों को हिमाचल में मिलाया गया। और भी कुछ जगह थी, जैसे, अ, चंबा का बकलोह था, बकलोह, बकलोह को हिमाचल में मिला ली-, मिला दिया गया। शिमला के कुछ एरियाज थे, डलहौजी था, नालागढ़ था, ऊना, ऊना के कुछ श-, अ, शहर थे, शहर के मतलब कुछ जगह थी ऊना की, तो उनको भी हिमाचल में मिलाया गया। तो इस तरह से जिलों की संख्या नौ हो गई। ओके, इसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर को फिर से कुछ जिलों का निर्माण हुआ। उन्नीस सौ बहत्तर में कौन-कौन से जिले फॉर्मे-, फॉर्मेट हुए, फॉर्मेशन हुई उनकी। तो उस समय महासू से बने, महासू से बना एक तो हमारा शिमला, शिमला बना प्लस सोलन बना, इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ से। शिमला, सोलन और <clears throat> हमीरपुर जिला बना, हमीरपुर।
हमीरपुर जिले की फॉर्मेशन हुई और प्लस ऊना जिला बना यहाँ से। तो यहाँ से कितने जिले बन गए, एक दो तीन और चार महासू के मिलाकर। तो महासू तो पहले शिमला था, तो पहले नौ थे, फिर टेंथ ये बना, इलेवेंथ हमीरपुर बना और ट्वेल्थ ऊना। ओके, तो बारह जिले कंप्लीट हुए उन्नीस सौ बहत्तर में। लेकिन विशाल हिमाचल का निर्माण जो एरिया बड़ा हुआ था वो उन्नीस सौ छियासठ में ही हो गया था। अगर आपसे पूछे विशाल हिमाचल का निर्माण, तो उन्नीस सौ छियासठ में ही विशाल हिमाचल का निर्माण हो चुका था, विशाल हिमाचल का। ओके, उन्नीस सौ बहत्तर में तो सिर्फ जो जिले थे उनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया। ओके, नए जिलों का ही निर्माण हुआ था यहाँ पे, हमीरपुर, ऊना, सोलन का। और शिमला, महासू को शिमला और सोलन में ब्रेक किया गया। इतनी बात क्लियर हो गई। सबसे पहले चार जिले थे, महासू, सिरमौर, चंबा और मंडी। उन्नीस सौ चौवन में एक और जिला जुड़ा, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर। उसके बाद उन्नीस सौ साठ में छः साल बाद किन्नौर जिला बना। किन्नौर जिले की फॉर्मेशन शिमला या महासू से टूटकर हुई। महासू से एक तो चीनी तहसील अलग हुई और प्लस चौदह गाँव। ओके, फिर बना महासू, महासू नहीं किन्नौर जिला। फिर साठ के बाद छः साल बाद फिर से उन्नीस सौ छियासठ में विशाल हिमाचल का निर्माण उन्नीस सौ छियासठ में हुआ। इसमें पंजाब के, के कुछ राज्य जोड़े गए, जैसे लाहौल स्पीति था, कुल्लू और कांगड़ा, ये सारे पंजाब के अंडर आते थे पहले, तो फिर इनको हिमाचल में मिला दिया गया, कांगड़ा, कुल्लू और लाहौल स्पीति को उन्नीस सौ छियासठ में। फिर उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक यही नौ जिले रहे। उन्नीस सौ बहत्तर में फिर से इन जिलों को ब्रेक किया गया। कांगड़ा बहुत बड़ा हो गया था तो कांगड़ा को तोड़कर बनाया गया हमीरपुर और ऊना, दो जिले यहाँ से निकले और कांगड़ा तो खुद रहा ही, तो यहाँ से दो जिले बने। और महासू को ब्रेक करके शिमला और सोलन को बनाया गया, तो हो गए हमारे टोटल बारह जिले। ओके, आई होप इतना आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अब आपसे पूछे कि किस जिले की फॉर्मेशन कब हुई तो आप बता पाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहें और चैनल को subscribe करें। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है हिमाचल का गठन, तो ये तो हो गया। इसके बाद हम हाँ इसके बाद हम देखेंगे कि ये टब टाइप सी स्टेट, इसको स्टेटहुड मिला और फिर इलेक्शंस हुए इनके, पहली बार टेरिटोरियल काउंसिल बना दी गई। फिर बीच में इसमें इसके बाद केंद्र शासित प्रदेश भी बना दिया गया था, केंद्र शासित प्रदेश। तो इन सभी इन सभी पॉइंट्स को हम अभी नोट करेंगे। ये हुआ क्या, उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय संसद में एक एक्ट पास हुआ जिसमें भारत के कुछ राज्यों को type C category, type B category, type A category ऐसे डिवाइड कर दिया गया। तो हिमाचल को टाइप सी कैटेगरी में रखा गया और एक मार्च उन्नीस सौ बावन को, एक मार्च उन्नीस सौ बावन को हिमाचल प्रदेश को पहला मुख्य, मुख्य नहीं उपराज्यपाल मिला। उपराज्यपाल, तो पहला उपराज्यपाल हिमाचल का कौन था? तो major general, major general Himmat Singh को पहला उपराज्यपाल बनाया गया, उपराज्यपाल।
हिम्मत सिंह। कई बार उपराज्यपाल पूछ लिया जाता है पहला, तो मेजर जनरल हिम्मत सिंह पहले उपराज्यपाल बने। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक हिमाचल प्रदेश टाइप सी राज्य रहा, टाइप सी राज्य रहा, ओके। उन्नीस सौ छप्पन तक, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक याद रखें, उन्नीस सौ छप्पन तक टाइप सी कैटेगरी का स्टेट रहा हिमाचल प्रदेश। सबसे पहली बार इलेक्शन कब हुए थे हम देखेंगे अभी। तो हिमाचल में पहली बार इलेक्शन हुए उन्नीस सौ बावन में, इलेक्शन की बात हो रही है तो उन्नीस सौ बावन में हुए थे। उस समय विधानसभा सीटें थी छत्तीस टोटल विधानसभा सीटें थी। आजकल कितनी विधानसभा सीटें हैं? आजकल करंट में करंट में हिमाचल प्रदेश की अठासठ सीटें हैं विधानसभा सीटें। उस समय केवल छत्तीस सीटें थी। पहले मुख्यमंत्री चुने गए Y S Parmar, doctor Y S Parmar. कब चुने गए थे? उस टाइम चौबीस मार्च उन्नीस सौ बावन को ये पहले हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। और इन्होंने इनकी कितनी सीटें आई थी? तो इनकी टोटल चौबीस सीटें कांग्रेस ने जीती थी। चौबीस सीटें, छत्तीस में से चौबीस सीटें कांग्रेस की आई थी। इसके बाद टेरिटोरियल काउंसिल कब बना? क्षेत्रीय परिषद का निर्माण हुआ, क्षेत्रीय परिषद का निर्माण हुआ उन्नीस सौ उन्नीस सौ छप्पन में। और उसी समय हिमाचल प्रदेश की विधानसभा को भी भंग कर दिया गया था, विधानसभा को भी भंग कर दिया गया था, ओके, उन्नीस सौ छप्पन में। अब जब विधानसभा भंग हो गई तो जो भारत हिमाचल के मुख्यमंत्री थे वाई एस परमार, उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया, ओके, उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया तो विधानसभा तो भंग हो गई जब इस्तीफा दे दिया। तो उन्नीस सौ छप्पन में ही हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश, ओके। कब बनाया गया? उन्नीस सौ छप्पन में ही, जब टेरिटोरियल काउंसिल का गठन हुआ हिमाचल प्रदेश में और विधानसभा भंग हो गई तो उन्नीस सौ छप्पन में ही हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में क्षेत्रीय परिषद के चुनाव हुए, चुनाव हुए कहाँ हुए? मंडी में, सॉरी मंडी में चुनाव नहीं हुए। मंडी के जो ठाकुर करम सिंह थे, करम सिंह, उनको अध्यक्ष बनाया गया। जो करम सिंह थे वो मंडी के थे, मंडी में चुनाव नहीं हुआ, मंडी के करम सिंह थे जिनको अध्यक्ष बनाया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ इकहत्तर को, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को क्या हुआ? पूर्ण राज्य का दर्जा मिला, पूर्ण राज्य का दर्जा मिला, पूर्ण राज्य का दर्जा हिमाचल प्रदेश को पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को। तो इस तरह से हिमाचल प्रदेश की पूरी फॉर्मेशन हुई। उन्नीस सौ इकहत्तर में ही हिमाचल प्रदेश को पहले राज्यपाल मिले। पहले राज्यपाल कौन थे? एस चक्रवर्ती, एस चक्रवर्ती पहले राज्यपाल थे, एस चक्रवर्ती। और हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की, हाई कोर्ट की स्थापना भी, HP HIGHCOURT की स्थापना भी 25 जनवरी 1971 को ही हुई थी, ट्वेंटी फिफ्थ जैन 1971 को। पहले चीफ जस्टिस बने हिमाचल के मिर्जा हमीदुल्ला बेग, एम हम-, हमीदुल्ला बेग, हमीदुल्लाह बेग, ओके, नाम याद रख-, रखा है आपने। पहली महिला चीफ जस्टिस बनी हिमाचल प्रदेश की लीला सेठ, पहली महिला चीफ जस्टिस लीला सेठ। और हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की बिल्डिंग का क्या नाम है? रेवेंसवुड, रेवेंसवुड। ये एक वीडियो, सेपरेट वीडियो में सब कुछ करवाया है मैंने पहले। रेवेंसवुड ये हाई कोर्ट के एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। बिल्डिंग का नाम, पहले चीफ जस्टिस कौन थे, पहली महिला चीफ जस्टिस कौन थी हिमाचल प्रदेश की, गठन कब हुआ 25 जनवरी 1971 को, पहले राज्यपाल कौन थे एस चक्रवर्ती, पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला 25 जनवरी 1971 को। हिमाचल के ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे? तो मेहर चंद महाजन, मैंने आपको बताया था, मेहर चंद महाजन ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा से ये बिलोंग करते हैं। ये भारत के मुख्य न्यायाधीश रहे थे, तीसरे मुख्य न्यायाधीश, शायद मेरे को दूसरे या तीसरे, कंफ्यूज हो गया मैं, एक मिनट बताता हूँ। यस, ये थर्ड ही थे, ये तीसरे नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे मेहर चंद महाजन, कांगड़ा जिले से। ओके, तो ये भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। अ, तो इतना काफ़ी है इस वीडियो में। अगर आप कहेंगे तो इसका पार्ट 2 भी ले आएंगे शाम को, क्योंकि आपका एग्जामिनेशन कल है तो क्विक रिवीजन हो जाएगा। अब जियोग्राफी बचती है, न-, नदियाँ, झीलें और wild life sanctuaries and history, इसको कवर कर लें हिमाचल प्रदेश की। ओके, तो इतना काफ़ी है इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें and thank you so much.